देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।
congress के अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्र की modi सरकार पर जमकर हमला बोला और राहुल ने कहा कि modi ने किसानों की जगह उद्योगपतियों का कर्जा माफ कर उनको व्यक्तिगत रूप से फायदा पहुँचाया है। congress अध्यक्ष शनिवार को दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में छात्रों से बातचीत कर रहे थे। राहुल ने कहा, केंद्र सरकार ने 10 से 15 उद्योगपतियों का करीब तीन करोड़ पांच लाख रुपए का कर्जा माफ किया है, जबकि किसान अभी भी कर्ज माफ करने का इंतजार कर रहे हैं। वहीं अर्धसैनिक बलों को शहीद का दर्जा देने के मसले पर भी राहुल ने कहा कि लोकसभा चुनाव में congress की सरकार आने पर अर्धसैनिक बलों के जवानों के देश की रक्षा में प्राण देने पर शहीद का दर्जा प्राप्त होगा। शिक्षा व्यवस्था पर उन्होंने कहा कि सरकार पिछले पांच साल में देश में केवल एक ही विश्वविद्यालय बना सकी है और सरकार ने शिक्षण संस्थानों में दखल दिया है। इसके लिए सरकार ने तो शिक्षा बजट में ही कटौती कर दी है।